Dear students, welcome back. आज चर्चा करेंगे Kabir पे, पंद्रहवीं शताब्दी के महान भक्ति संत, जिनके दोहे, जिनके वचन भारतीय घर घर में दोहराए जाते हैं, आपने भी बचपन में सुने होंगे। उनकी जो प्रासंगिकता है, जो रिलेवेंस है, वो इतनी कंटेम्प्रेरी है कि हमारे प्रधानमंत्री से लेकर के और सड़क पे चलते हुए लोग डे टू डे Kabir के दोहों को अपने जीवन में याद करते हैं और उदाहरण देते हैं। इसको हम देखेंगे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, उनके खास करके उनके जो syncretism जो उनके आइडिया में है, यानी कि गंगा जमुना तहजीब, कैसे उन्होंने डिफरेंट रिलीजन खास के हिंदू और इस्लाम को मिक्स करके एक समन्वित संस्कृति दिया पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में, उस पर चर्चा करेंगे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। और जैसा मैं हमेशा कहता हूं कि केवल ना केवल बीए ऑनर्स के स्टूडेंट के लिए, लेकिन हर competition examination including civil services के स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो थोड़ा बहुत हेल्प करेगा, ऐसी मेरी आशा है। So let us begin. What is in store? जैसा मैंने आपको कहा, सबसे पहले Kabir के लाइफ टाइम कॉन्टेक्स्ट को देखेंगे, फिर उनके socio-religious जो आइडियाज, Philosophy, थॉट है उसके क्रक्स, निचोड़ को देखेंगे, बहुत ज्यादा डिस्कस नहीं। उनके जो पॉलिटिकल थॉट है वो भी बहुत संक्षिप्त में देखेंगे, लेकिन थोड़े विस्तार में देखेंगे syncretism इन Kabir's philosophy, कैसे उन्होंने समन्वय किया, कैसे वो सबसे बड़े आइकन बन गए सिंक्रेटिक कल्चर के इंडिया में। एंड फिर जैसा हम करते हैं थोड़े प्रॉस एंड कॉन्स देखेंगे और सम अप करेंगे। आइए सबसे पहले पास्ट ईयर्स क्वेश्चन देखते हैं Kabir पे। ये मैंने दिल्ली यूनिवर्सिटी के बीए ऑनर्स के पांचवें सेमेस्टर के सिलेबस या क्वेश्चन से लिया है। अन्य यूनिवर्सिटीज में वैसे भी क्वेश्चन आते होंगे। डिफाइन syncretism, ये मैंने किया है। In what way Kabir strengthen the syncretic traditions in India, इस पे तो हम डिटेल में पांच छह स्लाइड में हम लोग चर्चा कर रहे हैं। नोट है Kabir ऑन सोशल इनइक्वलिटी, एक पूरा स्लाइड मैंने दिया है। Syncretism फिर अगेन रिपीटेड है नोट में, syncretism of Kabir, discuss syncretism in Kabir's Bijak. तो आप क्या देखते हैं, syncretism, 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 ये आपका फोकस है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए मैंने इस वीडियो में भी फोकस वही रखा है। Analyse Kabir's concept of equality, ये भी मैंने बताया है with special reference to gender equality, इस पे मैंने खास चर्चा बाद वाले पे नहीं की है, थोड़ी सी ज्यादा थोड़ी चर्चा इस पे भी किया है। आइए सबसे पहले एज यूजुअल हम उनके लाइफ टाइम एंड कॉन्टेक्स्ट को समझने की कोशिश करते हैं कि किस समय काल परिवेश का और उनके किस तरह के संगत का, कैसे गुरुओं का, कैसे परिवार का और कैसी सामाजिक पृष्ठभूमि का उनके पॉलिटिकल या जो जनरल थॉट है उस पर असर पड़ा। तो Kabir live during the reign of Sikandar Lodi, जो लोधी वंश दिल्ली सल्तनत की एक वंश थी, उसके सबसे यशस्वी सुल्तान थे। लगभग पंद्रहवीं शताब्दी के अंत में वो हुए थे। तो हम सेफली कह सकते हैं सारे कंट्रोवर्सी को हटा करके, जो कि कई जन्म और मरण तिथि जो है Kabir के अलग-अलग हैं, कोई ठीक से किसी को पता नहीं है, बट ये कहा जा सकता है कि वो पंद्रहवीं शताब्दी के दौरान वाराणसी में उन्होंने लगभग अपना सारा जीवन व्यतीत किया, एक्सेप्ट मृत्यु जो उनकी मगहर में हुई, जो कि गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है। वो जन्म से जो है वो माना जा सकता है कि जुलाहा थे। वैसे इस पे भी बहुत डिबेट होती है, कई लोग जो है कहते हैं कि वो ब्राह्मण माता के संतान थे, हम उसमें नहीं पढ़ना चाहते, लेकिन उनका पालन पोषण ये डेफिनेट है कि वो जुलाहा जाति के माता पिता ने की। जुलाहा जो जाति थे वो नाथपंथी हिंदूज थे। कुछ ही समय पहले दिल्ली सल्तनत के टाइम में आपको पता है कई निचली जातियों के हिंदुओं ने जो है मुस्लिम धर्म को अपना लिया था, उसमें जुलाहा भी आते थे। सो नए नए मुस्लिम हुए परिवार में उनका लालन पालन हुआ था जुलाहा जाति में। जुलाहा मतलब जो वीवर होते हैं, जो सूत काटते हैं, कपड़ा करते हैं। रामानंद जो है उस समय के बहुत बड़े जो है वैष्णव संत थे, हिंदू संत थे, भक्ति कल्ट के, वो उनके गुरु हुए। उस पर भी बहुत किंवदंती है कि कैसे वो उसको गुरु बने। और ये भी इंपॉर्टेंट है कि उस समय के समकालीन जो संत रविदास है, जिसको कई लोग रायदास कहते हैं, जो कि और निम्न जाति हिंदू में जो चमार होते हैं, जो लेदर का काम करते हैं, उस जाति से आते थे, वो भी जो है वो शिष्य रहे थे रामानंद के और Kabir के जो हैं वो कंटेम्प्रेरी थे। और आपको यहाँ पे ये भी इंटरेस्टिंग लगेगा जान के कि रैदास जो है वो मीराबाई के गुरु माने जाते हैं। तो रैदास और रामानंद, ये Kabir दोनों ही रामानंद के शिष्य थे उस काल में। इनकी कोई शिक्षा दीक्षा बहुत फॉर्मल नहीं हुई थी स्कूल या इस तरह के विश्वविद्यालय में, लेकिन लगता यह है कि उन्होंने वेदांतिक जो हिंदुइज्म है उसका उन्होंने अध्ययन किया था, सूफीज्म का भी किया था, थोड़ा बहुत इस्लाम भी वो जानते थे क्योंकि इस्लाम परिवार से आते थे, और नाथपंथी चूंकि जुलाहा नाथपंथी होते थे, उसका योगा, सिद्धा ट्रेडिशन, इन सब की उन्हें अच्छी जानकारी लगती है उनके दोहों से। He did not write anything himself, उन्होंने अपने से कुछ नहीं कहा। वो कहते भी हैं कि मैंने कागज कलम छुआ नहीं, कभी कुछ लिखा नहीं, अपने खुद भी कहते हैं अपने दोहा में। तो सारी जो उनकी कही हुई है वो उनके वचन हैं, मतलब सेइंग्स हैं, जो कि वर्बली जो है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन तक जो है पहुंचाई गई, जब तक कि वो कंपाइल नहीं हो गई। बाद में एक दो सौ साल बाद लगता है कि सेवनटीन सेंचुरी में उनकी रचनाएं जो हैं तीन अलग अलग ट्रेडिशंस में कंपाइल की गई। पहला जो है, जो सिख गुरु अर्जुन देव के समय में पांचवें गुरु थे, जब आदि ग्रंथ की रचना हुई तो उसमें बहुत सारे संतों की वाणी है, उसमें Kabir जी के भी काफी वचन या दोहे उसमें हैं। तो एक तो सिख ट्रेडिशन में उनकी, उनके वचनों को कंपाइल किया गया, लिखा गया। फिर जो राजस्थान में दादू दयाल पंथ हैं, वो भी एक बहुत महान संत थे, तो उनकी जो पंथ है उसमें Kabir ग्रंथावली और पंचवाणी में भी Kabir के कई जो, जो सेइंग्स हैं, जो उनके उपदेश हैं, वो उसमें निहित हैं या लिखे गए हैं, कंपाइल किए गए हैं। और थर्ड जो सबसे इंपॉर्टेंट मुझे लगता है वो ईस्टर्न इंडिया में है, वाराणसी, बिहार, बंगाल, इन सब में, जहां की Kabir पंथ जो है एक डिफरेंट सेक्ट ही बन गया। उन्होंने बीजक के फॉर्म में Kabir के दोहों को संकलित किया है। जो इनका स्टाइल है, ये पोएटिक है, जैसा दोहा है, वचन है, सेइंग्स है, लेकिन सब पोएटिक है, लिरिकल है, आप उसको गा सकते हैं। एकदम डायरेक्ट है, एकदम क्रूड है, एकदम ऑफेंसिव है। लैंग्वेज कई बार बहुत चोट पहुंचाती है, खास करके बीजक की, जो पंचवाणी आदि ग्रंथ के बहुत ही मृदु वचन है, ज्यादा भक्ति के तरफ है, लेकिन ये बीजक बहुत ही हार्ड हिटिंग है, चोट करता है। मूर्ख, पंडित, देखो, ढोंगी, इस तरह के वर्ड हैं। Very very critical of prevailing socio political system, उस पर बहुत चोट प्रहार करते हैं रिचुअलिज्म पे। मिस्टिसिज्म है, कई बार तो उनकी बातें समझ में नहीं आती, पहेली जैसी भी है। और वो संत भाषा जो कि उल्टा बांसी बोलते हैं, मतलब कोई कहे कुछ और उसका जस्ट उल्टा मीनिंग हो, उसको भी यूज करते हैं। इसके चलते इनको समझना भी, इंटरप्रिटेशन भी बहुत डिफिकल्ट है। एक तरह के जैसा मैंने बोला, ये आइकोनोक्लास्ट थे, मतलब उस समय के जो सामाजिक जो ट्रेडिशन था, प्रैक्टिसेस था, उस पर वो बहुत प्रहार करते हैं, चोट करते हैं, उसको मानते नहीं हैं। एक तरह का रेडिकल सोशल रिफॉर्मर हो, चाहे वो कास्ट सिस्टम हो, चाहे वो हिंदू और मुस्लिम धर्म के रिचुअलिज्म हो, पॉम्पसनेस हो, दिखावा हो, आडंबर हो, ढोंग हो, उन सब पे वो चोट करते हैं। And he visualize truth and essence of human life through his insight and personal experience. सारा कुछ उनका जो है पढ़ा लिखा नहीं है, अपने खुद के एक्सपीरियंस से है। And he also represents intellectual rise and exertion and revolt of subaltern class. जो निचले तबके के लोग थे, जुलाहे या जो अन्य जो अदर बैकवर्ड कास्ट जो उस समय में थे, उनका एक तरह का सोशल राइज, उनका जो है एक तरह का एजर्सन दिखता है उनके थॉट में। और, और फाइनली जो सबसे इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, कि वो सिंबलाइज करते हैं रिलीजियस syncretism को, समन्वय को, सिंथेसिस को, कैसे इसको गंगा जमुनी तहजीब बोलते हैं, उसको रिप्रेजेंट करते हैं। His legacy is claimed by both Hindu and Muslim. आइए सबसे पहले जो उनके मेन socio-religious philosophy है, जो क्रक्स है उसका, यानी कि जो निचोड़ है, उसको समझने की कोशिश करते हैं। उन्होंने इन सब चीजों को रिजेक्ट किया और अपोज किया, नहीं माना उसको और प्रतिरोध किया। फर्स्ट था पॉलीथिज्म। पॉलीथिज्म का मतलब क्या होता है? मल्टीपल देवी देवताओं को पूजना। जैसे हिंदू धर्म में था, है भी कि 33 करोड़ देवी देवताएं हैं, पर्सनल गॉड है, सबका अपना अपना, हर गांव का अलग देवता है, उसको उन्होंने नकार दिया। उन्होंने कहा कि सुप्रीम गॉड केवल एक है, नो डुअलिज्म, मतलब कि द्वैत नहीं है, अद्वैतवाद वाद जो हिंदू में भी वेदांता फिलोसफी में आया, तो उसको उन्होंने मोनोथिज्म को प्रेशर दिया। आइडल वर्शिप, मूर्ति पूजा को भी उन्होंने नहीं माना। उनका कहना था कि राम यदि तुम्हारे मूर्ति में है तो फिर दुनिया, पूरी दुनिया में क्या हो रहा है और राम जी को क्या पता, वो तो मूर्ति में समाये हुए हैं। तो ये आइडल वर्शिप को उन्होंने नकार दिया। रिचुअलिज्म जो था, जो, जो हिंदू मुस्लिम दोनों में घुस गया था, रिजिड प्रैक्टिसेस धर्म के, और जो एक्सटर्नल जो प्रिटेंशंस हैं, जिसको ढोंग, आडंबर, वो जुलूस निकल रही है, चढ़ावा, और इन सब चीजों को जो रिलीजन का जो इंस्टीट्यूशनलाइज रिलीजन जो हिंदू और मुस्लिम इस्लाम उस समय था, उन दोनों को उन्होंने नकार दिया। कास्ट सिस्टम के वो बहुत बड़े प्रतिरोधी थे, वो बिल्कुल नहीं मानते थे।
अनटचेबिलिटी, अनटचेबिलिटी जो है छुआछूत उनके लिए एक अपराध के समान था। जो जन्म पे आधारित जो आपको इंटाइटलमेंट मिलता है, हक मिलता है, जिसको एस्क्रिप्टिव इंटाइटलमेंट बोलते हैं, कि यदि आप ऊंचे कुल में हुए हैं तो आपको ये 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 राइट्स मिलते हैं, उसको वो पूरी तरह नकारते थे। और जो सोशल हायरार्की है, कोई ऊपर है, इलीट है, मासेज है, हायर क्लास, लोअर क्लास, इन सबको उन्होंने नकार दिया। वो एक रेडिकल इगैलिटेरियनिज्म में बिलीव करते थे। इसीलिए वो सोशियो इकोनॉमिक इनइक्वलिटी जो आज भी है, उस समय भी थी, उस पे वो आंसू बहाते थे, उसको वो स्वीकार नहीं करते थे। उनके लिए राजा और रंक एक बराबर थे। और जो उस समय में अत्याचार होता था, इनजस्टिस होता था, आज भी होते हैं, गरीब पे, मलजूम पे, उस पे भी वो आंसू बहाते थे, उसका भी वो प्रतिरोध, प्रतिकार करते थे। एंड उनके अनुसार से स्टेट की कोई जरूरत नहीं है, राज की कोई जरूरत नहीं है, जो किंग है, मोनार्की है, उनकी सॉवरेंटी उनके लिए कोई मायने नहीं रखती थी। उनके लिए एक इंडिविजुअल में ही जो है टेम्पोरल और स्पिरिचुअल दोनों सॉवरेंटी निहित होती है। वो डिवाइन राइट भी किंग का नहीं मानते थे, डिवाइन ओरिजिन भी किंगशिप का नहीं मानते थे। लेकिन यदि ये देखें कि वो मानते क्या थे, तो वो मानते थे मोनोएथिज्म, मतलब केवल एक गॉड है, नो डुअलिटी, कोई द्वैत नहीं है। इसका, इसका थोड़ा मायने समझिए, मोनोथिज्म का मतलब क्या होता है। इसमें यह है कि जो पूरी पृथ्वी है, जो पूरा जब जो कुछ भी इस दुनिया में विजिबल है, जो टेंजिबल वर्ल्ड जिसको हम छूते हैं, जिसमें रहते हैं, वो सब एक सुप्रीम शक्ति की क्रिएशन है, वो गॉड है। और वो जो क्रिएटर है वो खुद क्रिएशन भी हो जाता है, यानी कि गॉड अपने को बिखेर कर, अपने को तोड़ के ये क्रिएशन करते हैं। इसलिए फूल पत्ते से लेके सांप बिच्छू से लेके आदमी तक में, नेचर के हर चीज में वही कण व्याप्त है जो टूट कर पूरे वर्ल्ड को जिसने रचना की है। So God is creator as well as creation. तो इसका मतलब क्या है, कोई डुअलिज्म नहीं है कि ये पृथ्वी है, क्षणभंगुर है और कोई ऊपर बैठा हुआ है जो कि गॉड है, जो इससे अलग है, जहां हम जा सकते हैं हेवन में। नो, सारा जो गॉड है, गॉडली क्रिएचर हम सभी हैं, गॉड हम सब के अंश में है, सभी चीजों में है, निर्जीव से लेकर सजीव में। ये जो है मोनोइथिज्म है। और गॉड है, इट इज इथीज्म नहीं है, मतलब ये नहीं है, एथीस्ट नहीं है कि गॉड नहीं है, है कोई सर्वशक्तिमान शक्ति जिसने सबकी रचना की है, अपने को बिखेर कर वो सब में व्याप्त है, सब जगह, इस वर्ल्ड और परे वर्ल्ड में, ट्रांसडेंटल वर्ल्ड में भी वो हर जगह व्याप्त है। ये मोनोइथिज्म है। Syncretism कोई मानते थे। Syncretism का मतलब क्या होता है, मैंने आपको बताया समन्वय, गंगा जमुना तहजीब, मतलब कैसे हर धर्म कल्चर जब मिल करके एक समन्वित एक कल्चर बनता है, सिंथेसाइज बनता है, जैसे धुन सिंथेसाइज होती है वैसे जब कल्चर सिंथेसाइज होता है, उसको वो मानते भी थे, उसको सपोर्ट करते थे, उसके सबसे बड़े आइकन भी थे।
दूसरा उनका कहना था साल्वेशन क्या है, जिसको निब्बाना कहते हैं, निर्वाण कहते हैं, बुद्धिज्म में निब्बाना, हिंदुइज्म में निर्वाण कहते हैं। वो साल्वेशन, वो कहते थे कि साल्वेशन का मतलब ये है कि आप जन्म मरण के बंधन से मुक्त हो गए और आप में जो गॉड है उसमें आप यूनिफाई हो गए। और ये तभी हो सकता है जब आप एक्सट्रीम लव लेकिन डिनाउंसिएशन के साथ, मतलब लव भी है और डिटैच भी है, के साथ आप वर्चुअस लाइफ लीड करो, डिवोशन रखो उस सुप्रीम शक्ति जो आपके अंदर में वास करती है उसके प्रति कंप्लीट डिवोशन रखो और अपने इनर सेल्फ को जानो जो गॉड है उसको अंदर झांको, डूबो उसमें। तो इस तरह से साल्वेशन मिलेगा। वो ट्रांसमाइग्रेशन में बिलीव करते थे, मतलब कि इन्फिनाइट जो चेन और cycle of birth and death जो होता है उसमें बिलीव करते थे हिंदुइज्म की तरह। And unification of self with supreme God वो मानते थे death is nothing but unification of self with supreme God, और साल्वेशन कर सकते one form of death. Then जैसा मैंने आपको बोला कि वो कहते थे कि लव एंड डिनाउंसिएशन दोनों साथ होना चाहिए। आप लव के साथ में, प्यार के साथ में, लेकिन एक डिटैच वर्ल्डली लाइफ लीड कीजिए, उसको कर्म योग कह सकते हैं, फल की बिना इच्छा की, वो जो गीता में कहा गया है। वर्चुअस लाइफ लीड कीजिए, राइटियसनेस, पीटी, लव, दूसरे पे दया हो, प्यार हो, मतलब हार्मनी हो, आप में कोई डिसयूनिटी नहीं हो, आप में कोई ईगो नहीं हो, अहम नहीं हो, उसको जला डालिए, डिजायर नहीं हो, लोभ नहीं हो, माया नहीं हो, मोह नहीं हो, क्रोध नहीं हो, आप उस तरह से रहिए। उनका मानना था कि जो वर्ल्डली लाइफ है वो एक कीचड़ के समान है, उसमें आपको छींटे पड़ेंगे, आपको परेशान होना है, जो बुद्ध बोलते थे कि आपको पेन होगा, सॉरो होगा, तो लेकिन उसमें आपको लोटस फ्लावर, कमल के फूल के जैसा खिलना है, जो कीचड़ में रहते हुए भी वो अपने पर कीचड़ लगने नहीं देता है, वो अलग होता है। उस टाइप से आपको लाइफ लीड करना है। प्यूरिटी होनी है आपको बोलने में, मृदु वचन बोलने हैं, शीतल शील स्वभाव रखना है। So purity in speech, thought and action होना है, जो नाथ पंथ से इन्होंने लिया था। And blessings of worthy and true guru आपको चाहिए, आपको सच्चा मार्ग दिखाने के लिए, ये गुरु पंथ के कायल थे। And company of virtuous people, जो साधु संगत आपको जब मिलता है तभी आप जो है ब्लेसिंग आपको मिलती है, आप साल्वेशन प्राप्त कर सकते हैं। तो ये इनके क्रक्स थे socio-religious philosophy को, जिसको आगे हम लोग और देखेंगे। ये स्लाइड केवल मैंने जो मोनोथिज्म को थोड़ी आगे और आपको समझाने के लिए कि उनकी एक दोहे के थ्रू जो है कई चीजें मैं इस वीडियो में उनके दोहों के थ्रू, सबसे अच्छा है कि आप उसको पढ़ें, उससे आपको दूसरे फायदे भी हैं, आप उसको कोट कर सकते हैं और बहुत सारगर्भित हैं और उनके विचार को समझने के लिए सबसे अधिक सहायक है। So I will take help of his dohas. तो जैसे ये जो मोनोथिज्म का मैंने कॉन्सेप्ट बोला कि कोई डुअलिटी नहीं है, वन है, जो कि हिंदू वेदांता फिलोसफी में भी शंकराचार्य ने दिया था अद्वैतवाद, रामानुजन, रामानुजम ने भी जो है विशिष्ट अद्वैतवाद दिया, तो उसी तरह की ये यहाँ पे है।
क्योंकि ये भी वैष्णव जो गुरु थे उनसे प्रभावित हुए थे। तो इसमें जैसा मैंने आपको बताया कि God is creator as well as creation, he is everywhere in everything. Hence to find God one need not search outside in temple और मॉस्क। कहीं आपको जाने की जरूरत नहीं है, आप अपने अंदर देखिए, डीप इनसाइड डुबकी लगाइए उसमें और आपको ट्रू सेल्फ दिखेगा, वहीं पे आपको भगवान के दर्शन होंगे। You will find God with love, compassion, devotion. Devotion मतलब नाम जपना, जो, जो, जो उन्होंने सूफीज्म से लिया था, जिक्र जिसको बोलते हैं, एक भगवान का राम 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 राम, इसको नाम जपना कहते हैं, जो सिखिज्म में भी है। एंड मेडिटेशन। तो एक देखिए दोहा कितना अच्छा इस भावना को, उनकी थॉट को रिप्रेजेंट करता है। मोको कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में, मतलब मैं तुम्हारे अंदर में ही हूं, ना तीर्थ में ना मूर्त में, मतलब आइडल वर्शिप को मूर्ति में नहीं हूं, कोई रिलीजियस जो तीर्थ स्थान है वहां नहीं हूं, ना तीर्थ में ना मूर्त में ना एकांत निवास में, कोई जाके गुफा में तपस्या करने से साधु उनको नहीं मिलता भगवान, ना मंदिर में ना मस्जिद में ना काबे कैलाश में, ना काबा में ना कैलाश में, ना मैं जप में ना मैं तप में ना मैं व्रत उपवास में, कोई फायदा नहीं व्रत उपवास करने से मन मलिन हो, मन काला हो, ना मैं क्रियाक्रम में रहता, जो रिचुअलिज्म है उसमें मैं नहीं रहता, ना ही योग संन्यास में। तो आप समझ सकते हैं कि इनकी मोनोथिज्म किस टाइप की थी। अब कुछ और दोहों के थ्रू हम समझने की कोशिश करते हैं Kabir के थॉट सोशल इनइक्वलिटी पे, आपको एग्जामिनेशन में भी आ सकता है। उनका एक दोहा है, जरा देखिए कैसे वो उदास होते हैं अमीर गरीब के बीच की खाई को देख के, उस समय भी थी आज भी है। गरीबियां ऊंचे देख आवास, दिनहर घर अरु छिनहर टाटी। छिनहर टाटी मतलब जो, मतलब कि जो टाट का होता है, फूस का घर, जिससे कि इतनी भी कि बारिश का और धूप भी उसमें छन छन के आती रहती है। दिनहर घर अरु छिनहर टाटी, धन घर धन गरजत कांपे मोरी छाती, धाती, छाती मतलब धाती मतलब छाती, मतलब कि ऐसा कोई एक अमीर आदमी का ऊंचा आवास और गरीब का जो छिनहर टाटी देखकर Kabir का जो मन वो कांप उठता है, वो मतलब रो उठता है। तो सोचिए कैसा वो विकल हो जाते थे ये इनइक्वलिटी देख के, इकोनॉमिक इनइक्वलिटी। और अब देखिए उनकी सोशल इनइक्वलिटी पे कैसे चोट करते हैं। तिनका कब हूं ना निंद ये, जो पांव तले होए, मतलब जिसको आप गरीब समझते हैं, जिसको आप बहुत हीन समझते हैं, उसको भी अमीर लोगों को हिदायत दे रहे हैं कि उसको आप जो है ना मत समझो कि उसको कुछ भी कर सकते हो, चोट पहुंचा सकते हो। जैसे कि आप तिनका को कोई बहुत वैल्यू नहीं देता, तिनका जो घास का ए, एक कण जो होता है, आप पांव के तले उसको दबाते हो, लेकिन वही जब हवा चलती है आंख में वो तिनका पड़ जाता है तो आपको कितना दर्द करता है, कितना घनघोर दर्द होता है। ये वो बताते हैं कि कभी ऐसा भी हो सकता है कि जिस गरीब को आप चोट पहुंचा रहे हो वो भी आपको ऐसी पीड़ा पहुंचा सकता है अमीरों को कि आप चीख उठोगे। तो ये उनका चोट है अमीरों पे।
आए हैं तो जाएंगे राजा रंक फकीर, एक सिंहासन चढ़ी चले एक बधे जंजीर। कैसे वो बोलते हैं इगैलिटेरियनिज्म, सब एक है, राजा हो रंक हो फकीर हो, सबका तो एक ही होना है। एक ही यम के हाथ एक ही सिंहासन जाएंगे और एक ही जंजीर से बंधे हुए वो जो है धरती से ले जाए जाएंगे। Kabir कहा गरीबियों ऊंचे देखी आवास। कहा कि देखो गरीब लोग, तुम ऊंचा आवाज देकर के दुखी मत हो कि अमीर लोग ऊंचे महल में रहते हैं। काल ही परियों भू लेटना ऊपर जमे घास। जब सभी मरेंगे ना तो नीचे जो है उनकी कब्र रहती है और कब्र के ऊपर में घास जमती है। वहां इन्होंने इस्लाम से लिया है कि जो अमीर से अमीर लोग भी नीचे लेटेंगे और उसके ऊपर जो है घास जमी रहेगी। अभी वो ऊपर में महल में रहते हैं, उनका यही हश्र होने वाला है, उनके ऊपर घास ही जन्मेगी। ऊंचे पानी ना टिके नीचे ही ठहराए। पानी क्या ऊपर टिकता है? वो नीचे ही आता है। नीचा हो सो भारी पी ऊंचा प्यासा रह जाए। मतलब जो ऊंचा है ना उसको कुछ नहीं मिलता है, वो प्यासा ही रह जाता है। जो नीचे है वही पानी मिलता है, वही भारी होता है, वही गरिष्ठ होता है, उसी में वजन होता है, वही नीचा होता है। तो ये किस तरह से जो है वो नीची जाति, यदि ये कहा जाए कि शूद्र पांव से निकलते हैं तो उससे भी देखा जाए कि पांव जो है वो अच्छा है आपके सर से, क्योंकि वो नीचा है, वहां पानी है, ऊपर तो प्यास ही प्यास है। कास्ट सिस्टम को तो बिल्कुल ये चोट करते हैं। उनका ये दोहा देखिए, गर्भ बांस मही कुल नहीं जाती, ब्रह्म बिंदु ते सम उत्पाती। सभी तो एक ही ब्रह्म से पैदा हुए हैं, सभी एक ही तरह से गर्भ के नौ महीने रख के पैदा होते हैं। तुम कत ब्राह्मण हम कत शूद्र, शूद्र मतलब शूद्र, हम कत लोहू तुम कत दूध, क्या हम लोहो लोहा हो गए तुम दूध हो गए, दूध से नहाए हुए हो। कहूं Kabir जो ब्रह्म विचारे, सो ब्राह्मण कहीं अतु है हमारे। यदि तुम सही में जानते हो तो ब्रह्मा से सभी निकले हैं, कोई ब्राह्मण कोई शूद्र नहीं है। ऊंचे कुल का जन्मिया करनी ऊंची ना होए, सुवर्ण कलश सुरा भरा साधु निंदा होए। मतलब ऊंचे कुल में जन्म लेने से क्या होता है, जिस तरह की सोने के कलश में भी यदि यदि शराब भरा हो तो उस कलश की निंदा ही की जाएगी। इसलिए ऊंचे कुल में जन्म लेने से कुछ नहीं होता है। जाति ना पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तरवार तरवार का तलवार का पड़ा रहने दो म्यान। अरे आप म्यान देखोगे कि उसमें जो तलवार है उसकी धार देखोगे, आप साधु का ज्ञान देखोगे, उसके माथे में क्या ज्ञान है कि उसका जात क्या है, उसने कौन सा जात में जन्म लिया वो देखोगे। बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर, ये तो आप बचपन से पढ़ते रहते होंगे। पंछी को छाया नहीं फल लगे अति दूर, ये भी वही बताता है कि केवल ऊंची जाति में कुल से कुछ नहीं होता है। जैसे कि बड़े होने पे जो है पेड़ खजूर है, पंछी को छाया नहीं, मतलब कि हर चीज होती है, आप में गुण क्या है, आपकी अपनी क्या है, आप किस कुल में जन्म लेते हो, बर्थ से उससे कुछ नहीं होता। Kabir तहां ना जाइए जहां जो कुल को हेत, मतलब वो कहते हैं जहां कुल खानदान की बात हो वहां मत जाइए, आप उस गांव में मत जाइए। वहां साधु पनो जाने नहीं नाम बाप को लेत, मतलब कि वहां मेरा बाप कौन है, मेरा चाचा कौन है, जो अभी भी दिल्ली में लोग करते हैं, वो ये नहीं जानते कि तुम कौन हो, तुम्हारे में क्या गुण है, तुम किस कुल के हो, तुम्हारा क्या रिलेशन है, उसको लेके जो तुम ईगो और घमंड पालते हो, वैसे गांव में नहीं जाना चाहिए, उसको बिल्कुल त्याग देना चाहिए। सो यू कैन सी कि किस तरह से उनके जो सोशल इनइक्वलिटी पे चोट करते हैं, कैसे वो इक्वलिटी लाना चाहते हैं, कैसे कास्ट सिस्टम को बिल्कुल नकार देते हैं, अनटचेबिलिटी को नकार देते हैं। इस, अ, उनके सोशल जो थॉट है उसको हम इसके साथ खत्म करते हैं, इस स्लाइड के साथ। उनको आप एक रेडिकल सोशल रिफॉर्मिस्ट के तौर पे इन दोहों में देख सकते हैं। कबीरा खराब बाजार में लिए लुकाटी हाथ, जो घर फूंके आप ना चले हमारे साथ। इसका माने क्या है कि Kabir कहते हैं कि मैं तो अपना घर जला आया हूं और सोशल रिफॉर्मेशन, रेडिकलिज्म एक अलग पाथ पे चल चुका हूं, समाज के बंधन से मुक्त। यदि तुम मेरे साथ चलते हो तो तुम्हें भी अपना घर जलाना होगा। घर जलाने का मतलब क्या है? जो सांसारिक बंधन है उससे मुक्त होना पड़ेगा। माया, मोह, धन, संचय, रिलेशन, फ्रेंड, सबसे मुक्त होकर के जो है समाज को सुधारने के लिए तुम मेरे साथ आना चाहते हो, हिम्मत है तो आओ। भगति दुहेली राम की नहीं कायर का काम। अगेन वो कहते हैं कि ये कायर का काम नहीं है जो मेरे साथ आएगा सामाजिक सुधार के लिए। शीस उतारे हथी करे, शीस मतलब माथा, जो अपने माथे को काट के खुद अपने हाथ में रखने का जिसमें दम है, सो लेसी हरि नाम, वही जो है भगवान का नाम ले सकता है, वही जो है साल्वेशन प्राप्त कर सकता है। अगेन वो कहते हैं कि साल्वेशन प्राप्त करना जो है वो बहुत बहादुरी का काम है, क्योंकि उसके लिए सब कुछ आपको त्याग करना होता है। वो वैसा ही है जैसे अपने गर्दन को काट के अपने हाथों में ले लो, इतनी हिम्मत की जरूरत पड़ती है। राम जपत दालिद भला, टूटी घर की छान, ऊंचे मंदिर जाल दे, जहां ना सारंग पान। वो कहते हैं, देखिए यहाँ पे उनका कैसे रेडिकलिज्म सामने आता है कि यदि आपको, अ, राम का नाम लेना है तो अपने जो है ऊंचे जो महल है, मंदिर है, उन सबको जला देना पड़ेगा, उन सबको छोड़ करके, मतलब कि जो, जो टूटी घर की छानी, वही जो छाना हुआ घर है वो अच्छा है, वहां पे यदि आप आध्यात्म कर सकते हो, प्रेम से, डिवोशन से भगवान का नाम ले सकते हो तो वो अच्छा है। आपको अपने ऊंचे महल जैसे मंदिर को ढा देना होगा, गिरा देना होगा। So Kabir as radical social reformist.
अगले तीन स्लाइड में, तीन चार स्लाइड में हम syncretism पे चर्चा करेंगे कि Kabir के अगेन फिर बहुत सारे दोहों के थ्रू उनके भावनाएं, उनके थॉट कि कैसे वो गंगा जमनी तहजीब को रिप्रेजेंट करते हैं। ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Kabir जो आपको पढ़नी है सिलेबस में वो उनके syncretism को ही के ही आइडियोलॉजी को ज्यादा तवज्जो देनी है। सो, सबसे पहले समझिए syncretism क्या होता है। मैं आपको चार पांच बार तो अभी तक बोल चुका हूं इस वीडियो में, फिर भी इसके मायने जो है ये कॉम्बिनेशन है, सिंथेसिस है, मिक्सचर है, आप मिलाते हैं, समन्वय है ऑफ डिफरेंट रिलीजन, कल्चर और school of thought, even language. जैसे उर्दू देखिए एक syncretism का प्रतीक है, ये जो फारसी है और संस्कृत या हिंदी है उन दोनों को मिला के एक उर्दू बन जाती है, एक अलग लैंग्वेज ही, समन्वित लैंग्वेज बन जाती है। आप यदि देखेंगे इंडिया में जो मुस्लिम है वो syncretism को दिखाते हैं, वो, वो उस तरह के मुस्लिम नहीं है जो आपको इराक में मिलेंगे या सऊदी अरब में मिलेंगे, वो, वो बहुत अलग टाइप के। सूफीज्म जो है वो syncretism है, जहां पे हिंदू भी जाते हैं मजार पे और मुस्लिम भी जाते हैं, चादर चढ़ाते हैं। तो इस तरह की जो है बिस्मिल्लाह खां का जो सहनाई वादन है वो syncretism है, वो हिंदुइज्म भी है, इस्लाम भी है। उस तरह का मिली जुली जो संस्कृति है उसको syncretism बोलते हैं, जिसके सबसे बड़े आइकन जो है Kabir रहे हैं। So it is a composite culture which evolved when people of multiple religion, language, culture live together side by side for long period of time. जैसे इंडिया में हुआ कि आठवीं शताब्दी से जब इस्लाम इंडिया में आया, उसके बाद से लेकर के जब सैकड़ों सैकड़ों साल आप साथ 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 रहते हैं तो एक अलग जो है एक समन्वित संस्कृति बन जाती है और वो सिंक्रेटिक ट्रेडिशन या कल्चर कहलाती है, synthesized. It assumed significance during Muslim and Christian rule in India, क्योंकि हम पे दो रिलीजियन के लोगों ने शासन किया लगभग 700 सालों तक। पहले दिल्ली सल्तनत और मुगल मुस्लिम रूल थे और फिर East India Company and British rule जो है एक क्रिश्चियन रूल थे। तो ये जो 700 इयर्स का था वो समन्वय खास करके हिंदू और इस्लाम का समन्वित जो कल्चर है वो इंडिया में दिखता है। और ये अभी भी क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज भी हम उसी चौराहे पे खड़े हैं। आज भी धार्मिक जो, जो कट्टरता है वो हमारे सामाजिक समरसता, सोशल हार्मनी और रिलीजियस टॉलरेंस और पीस, जो सोसाइटी की पीस है उसके लिए बहुत बड़ा खतरा है। तो आज भी Kabir जो हैं उतने ही प्रासंगिक हैं, उतने ही कंटेम्प्रेरी, उतने ही रिलीवेंट है, इनफैक्ट ज्यादा रिलीवेंट है, ज्यादा प्रासंगिक है पहले से भी, क्योंकि अभी जो है हम उससे गुजर रहे हैं, हम उसको फेस कर रहे हैं। Hindu Bhakti movement and Sufi movement within Islam played important roles in promoting, promoting syncretism in India. मैंने आपको बताया है कि भक्ति भी, वो भी जो है किसी धर्म को नहीं मानते, और सूफी मूवमेंट भी, ये दोनों ही जो है सिंक्रेटिक ट्रेडिशन के बहुत बड़े वाहक प्रचारक रहे हैं। In contemporary India syncretism has acquired even bigger meaning, unity in diversity, जिसको हम बोलते हैं, जो इंडिया का इसेंस है, which is must to perpetuate the idea of India. India जो है वो वही है, वो समन्वित है, वो एक नहीं है, वो अनेक है, अनेक में एक है। Kabir has been the shining light, most potent force behind syncretism in medieval India. He continued to be the most famous icon of syncretic culture in India. हम देखेंगे कैसे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कि कैसे वो syncretism को रिप्रेजेंट करते हैं। यदि हम syncretism Kabir के थॉट में देखें एक समरी, तो ही रिजेक्टेड रिचुअलिज्म, मैंने आपको पहले ही बताया है, प्रीटेंशंस जो ढोंग है, आडंबर है रिलीजन का, जो पॉम्पस शो है, जुलूस, नगाड़ा एंड पूरे अजान एंड जो भी हो सकता है, and hollowness of both Hinduism and Islam, जो दोनों में खोखलापन है, जो आडंबर भर गया है, जो सुप्रीम क्रिएटर से रिलेशन बनाने के बजाय जो है आप उसी रिचुअलिज्म में लगे हुए हैं, उसको ये नकारते हैं। और ये कहते हैं कि दोनों ही हिंदू और मुस्लिम जो है वो रिलीजन उनका सच्चा है, लेकिन जो रिलीजन का आडंबर ढोंग है वो उसको भटका रहा है, वो उसको रास्ते, गॉड के रास्ते नहीं ले जा रहा है। He did not rejected Hinduism और इस्लाम पर से, जैसा मैंने आपको बोला, नहीं नहीं उन्होंने रिजेक्ट नहीं किया, उन्होंने कहा ही रादर रिजेक्टेड देयर फॉर्मलाइजेशन, जो एक तरह का फॉसिलाइजेशन हो गया, स्टल्टिफिकेशन हो गया, जो एकदम स्थूल हो गया है, जो मतलब अपनी डायनेमिज्म खो चुका है, जो रिचुअलिज्म हो गया है, जो एक्सटर्नल पॉम्प एंड शो है, जो एक रूढ़िवादिता उसमें घुस गई है, आडंबर घुस गया, उसको उन्होंने नकारा। His life and act symbolize syncretism. अब उनका खुद जीवन जो है वो समन्वय था। लोग कहते हैं जैसा कि वो ब्राह्मण माता के संतान थे, मुस्लिम पेरेंट ने उनको पाला, हिंदू उनके गुरु हुए, और उसके जो सुप्रीम गॉड को राम बोलते थे, ऑफकोर्स वो राम वो राम नहीं था जो हम हिंदुइज्म में राम है, वो एक जस्ट सिलेबल था, मतलब एक उच्चारण था राम, सुप्रीम गॉड को नाम राम, बेसिकली ज्यादा राम बोलते थे, साहब भी बोलते थे, लेकिन राम उन्होंने नाम दिया। Considered as great Hindu saint, ज्यादा जो है इवन मुस्लिम से भी ज्यादा हिंदू उसको अपना संत मानते हैं, लिगेसी मानते हैं। तो ये उनका जो पूरा जीवन जो था वो syncretism को रिप्रेजेंट करता है। He combined ideas, traditions and practices from different strands of Hinduism and Islam. उन्होंने कई जगह से आइडियाज लिया, खास करके हिंदू और इस्लामिक आइडियाज, और उसको एक अलग ही माले में पिरो दिया। कैसे? वन सुप्रीम गॉड जो मोनोइथिज्म है, और फॉर्मलेस गॉड जो निरंकार या निर्गुण, कोई मतलब गॉड का कोई रूप नहीं है, कोई मूर्ति नहीं है, कोई शकल नहीं है, ये उन्होंने इस्लाम से लिया। ये दोनों नाम जो है, वैसे वैसे सुप्रीम गॉड जो है वो वेदांता फिलोसफी में भी है, लेकिन चूंकि ये आइडल वर्शिप को भी नकारते हैं और इनकारनेशन गॉड के जो दस विष्णु के अवतार हैं उसको भी नकारते हैं, इसलिए ज्यादा इस्लाम से प्रेरित है। जो उन्होंने नाम लिया शब्द, मतलब राम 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 राम, ये जो उन्होंने सूफी जिक्र से लिया, वहां भी जिक्र जो है वो इवन हिंदू गॉड हरि का वहां जिक्र भी किया जाता है। Then extreme love and devotion इन्होंने वैष्णव परंपरा से लिया, जो इसके गुरु भी थे रामानंद, और सूफीज्म में भी जो है extreme love and devotion towards extreme supreme God है, वो सूफीज्म और वैष्णविज्म से लिया। Purity of thought and action इन्होंने नाथ पंथ से लिया। इवन जो सिंपल भाषा में डायरेक्टली जो कॉमन लोगों की भाषा में अपने विचारों रखेंगे, ये भी उन्होंने नाथ पंथ से लिया। मिस्टिसिज्म इन्होंने योगा, सिद्धा, तांत्रिक एंड सूफी ट्रेडिशन से लिया। और idea of salvation as freedom from cycle of birth and death इन्होंने बुद्धिज्म से लिया। तो आप देख सकते हैं कि इनके जो आइडिया है वो कितने सिंक्रेटिक हैं, कितने समन्वित हैं, कितने मिक्सचर हैं, कितने कॉम्बिनेशन हैं, इन्होंने कितने जगह से आइडिया लेके एक बनाया है। तो ये एक्चुअली Syncretism के सबसे बड़े जो हैं वो आइकन हैं। Truly he represented as well as strengthened the religious ferment and evolving syncretic culture of 15th century और 15th 16th century India. ये यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है समझना कि ऐसा मत समझिए कि Kabir एक आइकनोक्लास्ट थे, उस समय में तो सब लोग रूढ़िवादिता में जकड़े हुए थे और Kabir आया और उन्होंने सबको जगा दिया, ऐसा नहीं है। आप जरा गौर से यदि समझने की कोशिश कीजिए तो Kabir अपने काल का शिशु है, जैसे हर विचारक होता है। वो समय ही ऐसा था जहां पे कि एक तरफ भक्ति मूवमेंट चल रहा था, नाथपंथी, योगा, सिद्धा, सूफीज्म का जो है उस समय बोलबाला हो रहा था, सिखिज्म जो है जन्म लेने के कगार पे था। तो उस समय में रिलीजियस जो है फर्मेंट था, मतलब एक तरह का उबाल था। वो जो रूढ़िवादिता थी उससे लोग तंग थे, तभी तो Kabir को इतने लोग अपने, Kabir को इतने शिष्य मिले, बड़े-बड़े हिंदू के बड़े जाति वाले धर्मात्मा महात्मा इनके पीछे हो लिए, निम्न जाति से लेके उच्च जाति तक। और आप जरा गौर कीजिए, यदि उस समय का समाज ऐसा नहीं होता जिसको आप कह सकते हैं रिवोल्यूशनरी, तो क्या इनको, क्या इनको सोक्रेट की तरह जहर दे के नहीं मार दिया जाता? क्या इनकी हत्या नहीं कर दी जाती? इनको जिंदा रहने दिया गया, कोई इनको जेल में भी नहीं डाला गया। हाँ, हाँ, भले, भले इनके अगेंस्ट में सिकंदर लोदी के दरबार में शिकायत उकायत की गई, लेकिन ये आराम से अपनी लाइफ को उन्होंने जिया। इससे आपको मैं ये कहना चाहता हूं कि इंस्टीड ऑफ थिंकिंग कि उस समय का हमारा समाज बहुत सोया हुआ था, रूढ़िवादिताओं में जकड़ा हुआ था और Kabir आए और वो सबसे अलग थे, ऐसा नहीं है। Kabir एक परंपरा के पार्ट बने जो उस समय में रिलीजियस फर्मेंट का पार्ट था, एक उद्वेलन था, और उस डायलॉग में Kabir ने अपनी भूमिका निभाई। इसको इस तरह से देखना चाहिए।
अब हम बहुत तेजी से Kabir के जो सिंक्रेटिक थॉट हैं उनको उनके कुछ दोहों के थ्रू जो है और थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। उनका कहना था God is one, supreme God एक है, भगवान एक है, नोन बाय डिफरेंट नेम्स। उसको हरि बोलो, खुदा बोलो, अल्लाह बोलो, राम बोलो, रहीम बोलो, कृष्ण बोलो, सब एक हैं। हिंदू कहे मोहि राम पियारा, तुर्क कहे रहमाना। वो मुस्लिम को उस समय तुर्क बोलते थे, आपको पता है कि तुर्क ही जो है वो दिल्ली सुल्तान थे, तो तुर्क कहे रहमाना, आपस में दो दो लड़े मुए, मरम न कोई जाना। आप समझ सकते हैं वो क्या कहना चाह रहे हैं। कृष्ण करीम एक हैं, नाम धरिया दोए, काशी काबा एक हैं, एक राम रहीम। अलख इलाही एक हैं, नाम धराया दोए, राम रहीम एक हैं, नाम धर, धराया दोए। पूजा करूं न निमाज गुजारूं, एक निराकार हृदय नम सकारू। मतलब उनके लिए जो ईश्वर है निराकार है और उनके हृदय में बसता है, वो पाठ है। ना हज जाऊं ना तीर्थ पूजा, एक पिछन्या तो क्या दूजा। मतलब एक के पीछे हूं तो फिर दूसरे के तरफ जाने का मतलब कहाँ है। कहें Kabir भरम सब भागा, एक निरंजन सु मन लागा। मतलब सब भरम दूर हो जाएगा यदि सुप्रीम गॉड को तुम पहचान लो और उनमें मन लगा लो। पूरब दिशा हरि का बासा, पश्चिम अल्लाह मुकामा। पश्चिम में काबा माना जाता है, पूरब में जो है हिंदू अपने गॉड को मानते हैं। दिल ही खोजें दिले दिल भीतरी, यहाँ राम रही माना, यहीं पे राम रही हमारे दिल के अंदर है। जयती औरती मर्दाम कीजिए, सब में रूप तुम्हारा, Kabir पगुड़ा अलम राम का, हरि गुरु गुरम परी हमारा। तो ये आप समझ सकते हैं कि उनका क्या कहना था कि God is one known by different names. और यदि उनका थॉट देखें तो ही ridiculed external pomp, show, आडंबर, pretensions and ritualism in both Hinduism and Islam. देखिए उनके कुछ दोहे जो वो चोट करते हैं रिचुअलिज्म पे। ना जाने तेरा साहब कैसा है, वो, वो सुप्रीम गॉड को साहब भी बोलते हैं, साहब कैसा है। मस्जिद ऊपर मुल्ला पुकारे, क्या साहब तेरा बहरा है। चींटी के पग नेवरा बांधे, वह भी साहब सुनता है। उनका कहना है कि कोई चींटी के पांव में जो कोई एक धागा बांध दो ना, तो वो भी जो है भगवान को सुनाई पड़ता है। भगवान तो सब सुनते हैं, देखते हैं, तो उसको चिल्लाने की क्या जरूरत है। पंडित होके आसन मारे, लंबी माला जपता है, अंदर तेरे कपट की करनी सो भी साहब लगता है। तो सब कुछ भगवान को दिखता है। माला फेरत जग भया, फिरा न मन का फेर, कर का मन का डार दे, मन का मन का फेर। यहाँ पे अनुप्रास अलंकार है, मतलब कि ये मन हाथ में जो कर मतलब हाथ, हाथ के माला को फेंको, मन का माला को फेरो, तब तुमको भगवान दिखेंगे। पोढ़ी पोथी पढ़ी पढ़ी जग मुआ पंडित भया ना कोई, ये तो आप बचपन से जानते हैं। ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। इसका मायने क्या है, हमें इसमें बचपन में बहुत अलग से मायने बताए गए। प्रेम का मतलब ये है कि Love with the supreme God, devotion, extreme. जब आप प्यार करते हैं सुप्रीम गॉड से तो वो आपको दिखने लगता है। यदि आप मन से उसकी, उसकी मतलब आप एक तरह से आह्वान करते हैं, मेडिटेशन करते हैं, सब कुछ को त्याग के, आपने क्रोध, मोह, लोभ, ईगो, डिजायर, तो आपको वो दिखता है। ये कहने का मतलब है। किताब में नहीं दिखता, पोथी वेद पढ़ के, कुरान पढ़ के नहीं दिखेगा, वो लव एंड डिवोशन से दिखेगा, उससे ही आप ज्ञानवान बनोगे। नहाए धोए क्या हुआ, जो आप आचमन करते हैं, गंगा में स्नान करते हैं, कार्तिक स्नान करते हैं, नहाए धोए क्या हुआ जो मन मैल न जाए, मीन सदा जल में रहे धोए बास न जाए। मछली तो हमेशा जल में ही रहती है लेकिन हमेशा महकती रहती है, तो जब मछली हमेशा जल में रह करके उसकी बास नहीं जाती है तो तुम्हारा मन में यदि मैल है तो नहाने धोने से कुछ नहीं होगा। वो इन आडंबर को नकारते हैं। यहां देखिए उनके जो और थॉट देखिए, salvation only through extreme love, devotion, meditation and knowing your true self. जो तिल माही तेल है त्यों चकमक में आग, तेरा साईं तुझ ही में है, जाग सके तो जाग। एकदम ऑब्वियस है कि तुम्हारे अंदर ही भगवान है। जैसे कि तिल में के अंदर तेल है, उसको पीसोगे तेल निकलेगा। जैसे कि आग जो है वो चकमक, उसके अंदर आग है, उसी तरह तुम में तुम्हारा भगवान है। जो नैनन में पुतली त्यों मालिक घर माही, मूरख लोग ना जानिए बाहर ढूंढे जाई। समझ रहे हैं, मतलब बाहर नहीं ढूंढना है। कस्तूरी कुंडल बसे मृग ढूंढत बन माही, उसके अंदर में ही, मृग के अंदर में ही कस्तूरी है और उसकी महक से वो पूरा जंगल भटकते रहता है, कहाँ है। उसी तरह हम भगवान को खोजते हैं, भगवान हमारे अंदर है। जिन खोजा तिन पाइयां गहरे पानी पैठ, मैं बापुरा बूढ़न डरा रहा किनारे पैठ। इसका मतलब क्या, अपने अंदर डूबो, बहुत अंदर डूबो तो तुम्हें ईश्वर देखेंगे। प्रेम ना बारी उपजे, प्रेम ना हाट निकाय, राजा प्रजा जाहिर रुचे, शीश दिए ले जाएं। प्रेम के लिए, एक्सट्रीम लव के लिए पहले तुमको अपने ईगो, घमंड, उसको त्यागना पड़ेगा। एज if कि अपने, अपने गर्दन को काट करके देना पड़ेगा, मतलब झुकना पड़ेगा, तब प्रेम मिलता है, भगवान का प्रेम। जब ही नाम हृदय धुर्यो आयो पाप का नाश, मानो चिनगी अग्नि की परी पुरानी घास। जब, जब हृदय में भगवान आपको दिखने लगता है तो आपके अंदर का सारा डिसयूनिटी, सारा जो घमंड है उस तरह नाश हो जाता है, जैसे कि पूरे पुराने घास पे जो है चिंगारी डालने से भभक के जल जाती है। Look inside for faults, better to be deceived than to deceived, than to deceive. इनका कहना था कि हर चीज में अपने अंदर झांको, दूसरे को बुरा। आप समझिए आज के समय में कितना इंपॉर्टेंट है। हम दिन रात दूसरे में दोष ढूंढते हैं, चाहे पॉलिटिकल पार्टी हो, चाहे इंडिविजुअल हो, चाहे वो कॉर्पोरेट वर्ल्ड हो, चाहे एक कोई भी हो।
ये कहते हैं अपने अंदर ढूंढो, अच्छा है कि खुद को ठगो देन दूसरे को ठगने से, ठगे चले जाओ अच्छा है। बुरा जो देखन मैं चला बुरा ना मिलिया कोई, ये भी बचपन से आप पढ़ते होंगे। जो दिल खोजा आप ना मुझसे बुरा ना कोई। सारी बुराइयां मुझ में हैं, मतलब कि आप अपने को ठीक कर सकते हो, दुनिया को नहीं, अपने अंदर झांको। कबीरा आप ही ठगिए और न ठगिए कोई, आप ठगे सुख होत है और ठगे दुख होए। खुद को ठग लीजिए वो अच्छा है, ठगे जाइए वो अच्छा है, दूसरे को मत ठगिए। जो तो कोई काटा बोवई ताही बोए तू फूल, वही भावना है। यदि तुम्हारे साथ कोई बुरा करता है तुम अच्छा करो, तो के फूल के फूल है, बाकू है त्रिशूल। यदि तुम अच्छा कर रहे हो तुम्हारे पास तो फूल ही फूल है, उनके लिए वो त्रिशूल है। उसी तरह गाली को भी बोलते हैं कि तुमको कोई गाली दे और तुम उलट के पांच गाली दो, उससे अच्छा है कि तुम कुछ मत बोलो, तो गाली एक का एक ही रह जाएगा, कुछ नहीं होगा। So this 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 are his syncretic and social harmony की, रिलीजियस टॉलरेंस की जो भावना है वो इन सब में छुपी हुई है। यदि इसको हम अपने जीवन में थोड़ा भी उतार लें तो ये सारे जो अभी निगेटिविटी है समाज में, जो बंटवारा है, जो लड़ाई झगड़े, उसमें काफी कमी आ जाएगी, बहुत सौहार्द हो जाएगा। अब हम आते हैं उनके पॉलिटिकल थॉट पे। पहले तो ये समझे कि बहुत ज्यादा पॉलिटिकल थॉट इनके हैं नहीं, ये एक पॉलिटिकल थिंकर थे नहीं, लेकिन इधर उधर से जो हमें समझ में आती है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, लेट अस सी, दो स्लाइड में मैंने कोशिश की है। He rejected sovereignty and divine origin of kingship, ये हम आपको बता चुके हैं। उनके, उनके अनुसार से दोनों ही तरह की सॉवरेंटी, मतलब टेम्पोरल, मतलब जो इस दुनिया की सॉवरेंटी है, राजपाट जैसी जो होती है, मतलब सेल्फ गवर्निंग, और स्पिरिचुअल सॉवरेंटी, ये दोनों व्यक्ति में निहित है, इंडिविजुअल में निहित है। वो खुद अपने को गवर्न भी कर सकता है और अपनी स्पिरिचुअलिटी का भी ध्यान रख सकता है। ना तो उसके कोई, उसके लिए कोई इंस्टीट्यूशनलाइज रिलीजन की जरूरत नहीं है और कोई इंस्टीट्यूशनलाइज राज्य या स्टेट की जरूरत एक आदमी को नहीं है। King and commoner to him were equal, both having same fate. इनकी दोहा देखिए, एक दिन ऐसा होएगा सब सु परे बिछो, सब कुछ छूट जाएगा, राजा राणा छत्रपति सावधान किन होए। सावधान हो जाओ, राजा राणा छत्रपति सबका एक ही हश्र होना है। आएंगे तो जाएंगे, राजा रंक फकीर, एक, एक सिंहासन चढ़ी चले, एक बधे जंजीर। मैंने पहले भी आपको बताया, सबका एक हश्र होना है। हिज आइडियल सोसाइटी, जो आगे के स्लाइड में हम देखेंगे, जिसको कि बेगमपुरा या प्रेम नगर वो कहते थे, was stateless, casteless, classless, without private property, tax, no tax, no sorrow, no fear, no hate, no competition, only love, only compassion, only virtuosity. ये बेगमपुरा का उनका यूटोपिक शहर था। आपको यहाँ मार्क्स याद आ रहे होंगे। इसी तरह की भावना 400 साल बाद मार्क्स ने कही, उससे 400 साल पहले इन्होंने कही। His advice to the king कैसा था उनके, उन्होंने एक दोहे में कहा है, सो सुल्तानम जू दोए सुरताने, बाहरी जाता भीतर आने, गगन मंडल में लस्कार करे, सो सुल्तानी छत्र श्री धरे। यानी कहने का मतलब है कि ऐसा सुल्तान चाहिए जो बाहर से जनता को लाए, जो कि हमेशा मतलब दोए सुरताने मतलब कभी अच्छा हो किसी के साथ बुरा हो, मतलब फ्लेक्सिबल डिस्पोजिशन हो, जो कि मतलब महल में केवल वो आलू, आ, आलो, आलिशान महल में आरो, आ, आ, आराम में नहीं रहे, वो बाहर निकले गगन मंडल में लस्कार करे, मतलब कि वो जा करके सभी जगह रक्षा करे अपने राज्य की, बाहर निकल करके सेना के साथ, उस तरह के सुल्तान को वो जो है अच्छा मानते थे। जैसा मैंने आपको बताया कि उनका जो यूटोपिक आइडियल स्टेट था उनको बेगमपुरा नाम दिया उन्होंने, प्रेम नगर भी कहा। इनफैक्ट Kabir ने इनको अमरपुरा कहा था, प्रेम नगर कहा था, और रईदास जो थे उनके कंटेम्प्रेरी वो उन्होंने बेगमपुरा कहा था। लेकिन दोनों को मिला करके आप कह सकते हैं, कई ऑथर कहते हैं कि दोनों थॉट एक है, तो आप कह सकते हैं कि बेगमपुरा जो का जो यूटोपिक जो कॉन्सेप्ट था वो भी Kabir का था। So Kabir called stateless, casteless, propertyless, hierarchyless ideal society as Prem Nagar और Amarpura, Saint Raidas called it Begampura. So Begampura क्या था? The kingdom of God was an ideal village society without any sorrow, private property, taxes, monarchy और सोशल हायरार्की, कुछ नहीं था वहां पे। इट वाज ए मतलब एक तरह का एनार्की था। It was a land of virtuous people without any fear, greed, anger, competition, discrimination, crime, scarcity, कुछ नहीं था। सब ब्लिस, कोई स्कार्सिटी नहीं है, कोई ग्रीड, कोई माया, मोह, भय, कंपटीशन, डिस्क्रिमिनेशन, सोशल हायरार्की नहीं था। नो ऑर्गेनाइज गवर्नमेंट, कोई गवर्नमेंट नहीं था। Collective participation of people in decision making, कोई भी डिसीजन सभी आदमी मिल करके पार्टिसिपेशन से लेते थे। Pure democracy, direct democracy. Temporal and spiritual sovereignty was vested in people, individuals में vested था। Love, compassion, social harmony and religious tolerance was the essence of the social order. And bhakts, जो वर्चुअस पीपल थे following ideals of love and devotion, वो भक्त थे। Were vanguard of the utopic society, वो थे वैनगार्ड, वो फ्रंट लाइन में थे उस समाज के सबसे बड़े जो रक्षक थे, वैनगार्ड थे, वो भक्त थे। ऐसे भक्त जिन जो कि वर्चुअस हैं, संत के तरह जीवन जीते हैं, लव और डिवोशन का, लेकिन डिनाउंसिएशन का। And idea of stateless classes society 400 before Marx इन्होंने दिया। यू कैन जस्ट थिंक कि कहां पे हम थे अपने पॉलिटिकल आइडियोलॉजी में। अब फाइनली यदि हम इनके प्रॉस एंड कॉन्स देखें, प्रॉस तो बहुत सारे हैं, प्लसेस, लेकिन जस्ट एक बार फिर से recapitulation, he was champion of subaltern assertiveness, assertiveness in Indian social system. जो उन्होंने अपने को एसर्ट किया, जो उनकी मान बढ़ाई, एक तरह का राइज हुआ, जो दबे कुचले क्लास थे, सबअल्टर्न क्लास, उसको ये रिप्रेजेंट करते हैं, उसके ये चैंपियन बने। He was ready, it was an radical attempt to sanitize both Hinduism and Islam. जैसे अभी हम लोग सैनिटाइज करते हैं ना कोरोना काल में, वैसे ही उन्होंने दोनों धर्म को सैनिटाइज करने की कोशिश की अपने वचन से। उनके जो वचन थे, दोहे थे, उपदेश थे, वो एक तरह का सैनिटाइजर का काम कर रहे थे दोनों धर्म के लिए, उसको प्यूरिफाई कर रहे थे। He he is best known icon of syncretism of Indian culture. ये तो मैंने कितनी बार कहा इस वीडियो में। Religious tolerance, social harmony, multiculturalism, unity in diversity, ये सब के वो एक तरह से जनक थे, एक तरह से पुरोधा थे, एक तरह से वो रिप्रेजेंटेटिव थे, आइकन थे। रेडिकल इगैलिटेरियनिज्म जो है ये बहुत बड़ी बात है इनमें, against caste system, untouchability, social hierarchy, inequality, इन सब के बिल्कुल घोर अगेंस्ट थे। लेकिन माइनसेस भी बहुत सारे लोग इनमें निकालते हैं। सबसे पहला तो वुमेन के लेकर के मैंने बहुत इस पे डिटेल में आपको नहीं बताया। वुमेन के बारे में इनका विचार बहुत कंजर्वेटिव था। उनको ये एक वर्चुअस वाइफ मानते थे जो कि सबऑर्डिनेट है अपने हस्बैंड की, हस्बैंड की सेवा में लगी रहे, शील रहे, चरित्रवान रहे, इस टाइप का है। वुमेन को ये एक तरह से हर्डल मानते थे साल्वेशन के पाथ में। इनका मानना था कि नारी से यदि आपका संसर्ग हो गया तो आपको जो नरक का द्वार है वो नहीं दिखेगा और उसमें लोग भ्रष्ट हो जाते हैं। तो ये एक तरह से माया उसको मानते थे। He also seem to have supported sati प्रथा। सती को ये बड़ाई करते हुए कुछ दोहे में नजर आते हैं, तो ये एक तरह से निगेटिव माना जा सकता है। देन एक है कि इनमें इनका जो दोहा है उसको इंटरप्रेट करना बहुत डिफिकल्ट है, बहुत मिस्टिसिज्म है, रिडल्ड है पहेली, और जो उल्टा बांसी है वो कंफ्यूजिंग लैंग्वेज है, कई जगह बहुत र्यूड भी हो गए हैं, वो भी कुछ लोग बुराई करते हैं। Despite such original and radical thought, अपने टाइम में ये कोई सेपरेट कल्ट या कोई ऐसा सेक्ट शुरू नहीं कर पाए। बाद में भले Kabir पंथ उभर के आया, लेकिन वो भी बहुत ही माइनर सा रहा, ऐसा कुछ उनका बन नहीं पाया जैसे नानक जी ने बनाया, उस टाइप से नहीं हो पाया। ये भी यदि उसकी आप बुराई चाहें तो मान सकते हैं, वैसे ये इसके समर्थक थे ही नहीं। नो कंक्रीट पॉलिटिकल थॉट, इनका पॉलिटिकल थॉट तो बहुत कंक्रीटाइज है नहीं, वो थे भी नहीं पॉलिटिकल थिंकर। उनका जो बेगमपुरा जो मैंने आपको बताया, it was merely an imagined utopia, वो कभी वैसा तो हो नहीं सकता, एक यूटोपिया जैसा ही रहा, और उसके बारे में उन्होंने कुछ कहा भी नहीं कि इसको कैसे लाया जा सकता है। So these are, you can write in examination as minus और क्रिटिकल आप यदि एनालिसिस करना हो तो ऐसा कर सकते हैं। So dear student, uh, let us sum up this long discussion. Kabir, who lived in Varanasi in 15th century during Sikandar Lodi, was radical social reformist and icon of syncretic culture of medieval India. मतलब synthetic culture, Ganga Jamuna Tahzeebi culture. His spiritual ideas were monotheism, one supreme God which exists in every worldly thing, जो कि क्रिएटर भी है, क्रिएशन भी है, which are creations of the God. God is one with many names in different religion. Allah, Ram, Rahim सब एक हैं। By leaving aside ego, desire, passion and with extreme love, devotion and meditation, नाम जपना, वन कैन अटेन साल्वेशन। मतलब गॉड से वो यूनिफाई हो सकते हैं जो कि अपने अंदर ही उनके हैं। रेडिकल सोशल रिफॉर्मर थे। He rejected and ridiculed ritualism and pomp and show pretensions of institutionalized religion. उस आडंबर और रिचुअल को उन्होंने नकारा जो धर्म के साथ जुड़ा, जुड़ गया था, रूढ़िवादी हो गया था। Caste system, social hierarchy, economic inequality और exploitation of common man by state and powerful को इन्होंने बिल्कुल नकारा, उसका अपोज किया अपने दोहों के through. His ideal society was stateless, casteless, having no private property, no taxes, no hierarchy, no sorrow, no fear, no hate, no competition, in which both temporal and spiritual sovereignty is vested in the people. और पीपल ही जो है वो डिसीजन लेते हैं मिल करके। He is best icon of syncretic culture in India. Muslim parent but Hindu guru, rejected and ridiculed ritualism and pompousness of both Hinduism and Islam, preached social harmony, religious tolerance, individual spiritual sovereignty. Hence his legacy is claimed by both Hindus and Muslim. यही सबसे बड़ा उनकी सिंक्रेटिक के आइकन होने का प्रमाण है कि उनकी लिगेसी को हिंदूज और मुस्लिम दोनों ही मानते हैं कि वो मुस्लिम थे, वो हिंदू थे। डियर स्टूडेंट्स, ये कुछ रेफरेंसेज है जो मैंने लिए हैं, केवल कुछ ही मैं यहाँ दे पाया हूँ, इसके अलावा भी काफी जगह से मैंने देखा है, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट आपके रेफरेंस के लिए you can also use them. And thanks for watching. Like करें, शेयर करें, सबसे इंपॉर्टेंट सब्सक्राइब करें, ढेर सारे कमेंट करें, मुझसे क्वेश्चन पूछें और ईमेल करें जो मुझे अब काफी ज्यादा मिल रहे हैं। And be safe, keep safe, bye.